हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है mamata@kitchen में। आज मैं एक न्यू रेसिपी लाई हूँ जो vegetable की है। vegetable की रेसिपी आपने तो बहुत खाई होगी, लेकिन इस तरह बनाइए, आप सबको पसंद आएगी। तो आइए healthy and tasty vegetable recipe को शुरू करते हैं। मैंने कढ़ाई गरम कर ली है, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे, फिर उसमें उड़द दाल की बड़ी डाल देंगे। ब्राउन कलर होने तक उसे फ्राई करेंगे। हमारा ब्राउन कलर हो गया है, फिर उसे हम निकाल देंगे। फिर उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद उसमें हाफ चम्मच जीरा, हाफ चम्मच सरसों डालेंगे। सरसों चड़कने के बाद उसमें एक रेड चिली डाल देंगे। फिर उसके बाद उसमें कटा हुआ vegetable को डालेंगे। फिर एक मिनट तक उसे फ्राई करेंगे। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद उसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। फिर उसके बाद उसमें मसाले को डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करके उसमें पानी देंगे। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतनी पानी दे सकते हैं। फिर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ढककर पाँच मिनट तक पकाएंगे। गैस को मीडियम फ्लेम में रखेंगे। फिर उसके बाद उसमें बड़ी और vegetable को डाल देंगे। फिर अच्छी तरह से उसे मिक्स करेंगे। फिर से पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे। बीच बीच में चेक करेंगे। हमारा करी तैयार हो गया है। देखिए इस तरह हमें ग्रेवी चाहिए था। हमारा vegetable भी पक गया है। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो मसाले में और तेल में प्याज लहसुन ऐड कर सकते हैं। इसे घर में एक बार ट्राई कीजिए, सबको पसंद आएगी।